हे गाइस, मेरा नाम आनंद है और आप देख रहे हैं codeitup। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं numpy के एक फंक्शन के बारे में जो है seed Function, और ये फंक्शन जो होता है वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो चलिए देखते हैं ये seed Function क्या होता है। तो जैसा कि इसका डेफिनेशन मैंने लिख रखा है seed Function का कि we know that rand int function generates random numbers. जैसा कि हम जानते हैं कि रैंड इंट फंक्शन क्या करता है, random numbers को जनरेट करता है। Every time we run the program, जब जब हम प्रोग्राम को रन करते हैं new set of random numbers is generated, तब तब हर बार जो है वो नया random number क्या होता है, जनरेट होता है। But what if we want to fix the generation of this random number, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि random number जो है वो जनरेट जो हो रहा है वो बार बार चेंज ना हो, फिक्स हो, कोई मतलब एक ही नंबर बार बार जनरेट हो, मतलब अगर आप जैसे कि रैंडम फंक्शन को यूज़ करते हैं तो फर्स्ट टाइम कुछ और वैल्यूज आएगी, सेकंड टाइम कुछ और वैल्यूज आएगी, आप उस वैल्यूज को फिक्स करना चाहते हो कि जो मैं कह रहा हूँ एक बार जो वैल्यू आ गई वही बार बार आए। और आप बेसिकली क्या करोगे, जैसे कि आप कुछ एक फिक्स वैल्यू करोगे और जो मेरे सिस्टम में, यानी जब मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो जो वैल्यूज आएगी, अगर आप seed Function को यूज करोगे तो आपके सिस्टम में भी बिल्कुल वही क्या आएंगी, वैल्यूज आएंगी। उस वैल्यूज के साथ कैसे करेंगे देखते हैं इसको। पहले इसका काम बस इतना होता है कि आप फिक्स करना चाहते हो किसको, जनरेशन ऑफ random number को, मतलब एक जैसा हो जाए, बिल्कुल चेंज नहीं हो बार बार। तो in this case we use seed, this generates this generates fix set of random numbers, यानी कि fix set of random numbers को क्या करता है, जनरेट करता है। जैसे एग्जांपल हम क्या करते हैं, import numpy as np, ये तो आप जानते ही हैं, और कहते हैं np dot random dot seed twelve। देखिए यहाँ पे नंबर जो है ये हम कोई भी डाल देंगे, ठीक है, ये 12 डाल सकते हैं, 1 डाल सकते हैं, 2 डाल सकते हैं, जो भी आपको मन करे वो वैल्यू डाल सकते हैं। तो आप यहाँ कोई भी वैल्यू डालिए और उसके बाद मतलब ये सीड को आप पहले क्या कर लीजिए, यहाँ पे यूज कर लीजिए, और उसके बाद जब आप np dot random dot rand int करके और 1 से लेकर 100 के बीच में 10 नंबर निकालेंगे तो हर बार जो है वो सेम नंबर ही क्या होगा, निकल के बाहर आएगा। ऐसा नहीं होगा कि बार बार वैल्यूज क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। चलिए इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं। और प्रैक्टिकली करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले जो है जुपिटर का नोटबुक ओपन करना पड़ेगा। तो ये जुपिटर का नोटबुक ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे अब प्रोग्राम मैं अपना क्या करता हूँ, टाइप करता हूँ। तो देखिए बेसिकली आपको मैंने बताया सबसे पहले आपको क्या, क्या करना पड़ेगा, import numpy as what np कर लिया मैंने। अब यहाँ मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सीड को इंपोर्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपको सीड को इंपोर्ट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे इंपोर्ट बेसिकली इसको नहीं कहेंगे, इसको ये कहेंगे कि आपने ये लाइन इसलिए लिखा है ताकि आपका जो नंबर्स जनरेशन है रैंडम फंक्शन की मदद से वो जो है वो फिक्स हो जाए। Np dot random dot what seed, और यहाँ पे हम कोई भी एक वैल्यू दे देंगे, मान लीजिए मैं 12 देता हूँ, ठीक है। और अब मैं करता हूँ क्या, a double R equal to N P dot random dot sorry random dot क्या rand int R A N D I N T, और इसमें मैं कहता हूँ 1 से लेके 100 के बीच में मान लो कि मैं कहता हूँ कि 10 नंबर्स को आप निकालो, ठीक है।
अब बेसिकली क्या होता है, जब हम इस ए डबल आर को प्रिंट करेंगे और एंटर करते हैं, देखिए एग्जीक्यूशन किया तो ये वैल्यू निकलता है seventy six, twenty eight, seven three और ये टोटल टेन नंबर्स निकल गए। सेम प्रोग्राम जब आप अपने सिस्टम पे टाइप कीजिएगा और यहाँ पे वैल्यू 12 दीजिएगा तो आपको भी बिल्कुल यही नंबर्स जो है वो निकल के आएंगे। अब मान लीजिए मैं 12 के बदले यहाँ कर देता हूँ क्या 2 कर देता हूँ, अब एग्जीक्यूट करता हूँ तो देखिए अब जब 2 किया तो दूसरा नंबर सेट मतलब दूसरे सेट ऑफ 10 नंबर्स निकल के आए और आपके सिस्टम में भी बिल्कुल यही निकल के आएंगे। तो ये होता है फिक्स सेट जनरेट करने के लिए किसको, इंटीजर नंबर्स को। अगर मैं इस seed Function को यहाँ से हटा देता हूँ तो क्या होता है वो देखिए, मैंने एग्जीक्यूट किया, पहली बार 96 76 आया, पहली बार एग्जीक्यूशन में, दूसरा बार कीजिए 68 5 आ गया, मतलब वैल्यूज क्या हो गया, चेंज हो गया। चलिए तीसरी बार एग्जीक्यूट कीजिए, नाइन सिक्सटी नाइन फोर्टी सेवन आ गया। मतलब हर बार जब जब आप क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, नए सेट ऑफ वैल्यूज आएंगे, नए नए वैल्यूज आएंगे, जबकि आपको seed Function क्या कर देता है, वैल्यूज को फिक्स कर देता है। रैंडम फंक्शन से निकल के वैल्यूज तो आएंगे लेकिन वो फिक्स सेट ऑफ वैल्यूज आएंगे। और उसके लिए जो आपने स्टेटमेंट लिखनी थी वो स्टेटमेंट लिखनी थी कौन सी, तो ये वाली स्टेटमेंट, ये वाली स्टेटमेंट लिखनी थी np dot random dot seed, right. तो np dot random dot seed जो है वो आप लिख दीजिए यहाँ पे, np dot random dot what seed, और यहाँ पे जो भी वैल्यू आपको देनी है वो आपकी मर्जी होती है, मैं 1 देता हूँ। आप जब 1 के साथ एग्जीक्यूट करेंगे आपको भी यही सेम स्टेटमेंट मिलेगा। तो ये है आपको seed Function का वर्क। इसमें एक चीज़ और ये भी है कि अगर आप इसकी साइज जानना चाहते हैं तो इसके लिए एस I Z E आप यूज़ कर सकते हैं। एक तरह से ये एक ऐसा वे है जिसकी मदद से आप उस एरे का साइज जान सकते हैं कि कितने एलिमेंट्स है। तो 10 एलिमेंट्स था तो यहाँ देखिए इसकी वैल्यू कितनी देगी, 10। अगर मैं यहाँ कहता हूँ कि 15 एलिमेंट्स निकालो और तब जब मैं साइज को करूँगा तो ये साइज क्या दे देगा, 15 दे देगा। तो A double R dot size जो होता है वो क्या देता है, हमें साइज देता है हमारे एरे का, ठीक है। तो ये था seed Function का काम, फिक्स सेट ऑफ वैल्यूज को जनरेट करने के लिए, और साइज जो हमें हमारे एरे का क्या कर देता है, साइज बता देता है। इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट फंक्शन में हम और भी बहुत कुछ जानेंगे। सो कीप वॉचिंग और थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। So thanks for the video, thanks.